चवन परिचय। हेलो दोस्तों, ये मेरी पहली कहानी है जो मैं लिख रही हूँ। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं कहानी को। काली अंधेरी रात और एक बेहद घना जंगल जिसमें उस काली और भयानक रात का वो भयानक अंधेरा चारों तरफ छाया हुआ था। उसी जंगल में एक लड़की जिसने सफ़ेद रंग की लंबी पोशाक गाउन पहनी हुई थी। उस लड़की के चेहरे को देखने पर यह साफ साफ कहा जा सकता था कि वो बहुत परेशानी में थी, क्योंकि उसका पूरा चेहरा पसीने से भरा हुआ था। उसकी सांसें बेहद अस्थिर हो चुकी थी, लेकिन फिर भी वो लड़की किसी से बचकर भागने को कोशिश रही थी। और वही काले रंग की पोशाक पहने कुछ लोग अपने हाथों में तलवार लिए उस लड़की के ठीक पीछे भाग रहे थे। उन सभी के चेहरे बेहद भयानक थे। उन आदमियों में से एक आदमी ने उस लड़की के पीछे भागते हुए अपने साथियों से कहा, पकड़ो उसे, आज उसे मरना ही पड़ेगा, नहीं तो मालिक हम पे नाराज हो जाएंगे और हम सबको मौत के घाट उतार देंगे। अपने साथियों को ये बोलने के बाद वो आदमी उस लड़की के पीछे और भी तेजी से भागने लगा था और उसकी बातों को सुनकर उन सभी ने भी अपनी भागने की गति को काफ़ी बढ़ा दिया था। वहीं उन सभी आदमियों को अपने करीब आता देख वो लड़की काफ़ी डरी गई थी और अपनी जान बचाने के लिए वो जी जान भागने लगी। लेकिन तभी तभी एक पत्थर से ठोकर लगने की वजह से वो लड़की एक धड़ाम की आवाज़ के साथ नीचे गिर गई। एक सुंदर सा कमरा जिसको गुलाबी रंग से पेंट किया गया था और उसको बेहद खूबसूरत सफ़ेद और गुलाबी रंग के सामान से सजाया गया था। उस कमरे में एक सफ़ेद रंग का खूबसूरत बिस्तर था जिसके चारों तरफ सफ़ेद और गुलाबी पर्दे लगे हुए थे। उस बिस्तर के ठीक बाईं ओर एक लड़की जिसने गुलाबी रंग का नाइट सूट पहना हुआ था जिस पर डोरेमोन का प्रिंट था। वो लड़की अपनी आंखों को दर्द से मींचते हुए बोली, आह, मर गई रे। उद्धरण चिन्ह। उस लड़की के कमरे से अचानक आई धड़ाम की आवाज़ को सुनकर एक मध्यम उम्र की महिला कमरे के अंदर आते हुए बोली, अरे अमायरा, क्या हुआ, तुम इस तरह नीचे फर्श पर क्या कर रही हो? उस महिला ने अमायरा को ये बोलने के बाद उठने में मदद की और फिर वो उसको देखने लगी। वहीं अपनी कमर को सहलाते हुए अमायरा ने कहा, कुछ नहीं माँ, हमेशा की तरह वही भयानक सपना देखकर मैं बिस्तर से गिर गई। उद्धरण चिन्ह। अपनी बेटी के मुरझाए हुए चेहरे को प्यार से सहलाते हुए अमायरा की माँ ने उससे कहा, मेरी बच्ची, ज्यादा लगी तो नहीं? अपनी माँ के पूछने पर अमायरा अपना सरना में हिलाते हुए बोली, नहीं, ज्यादा नहीं लगी, मैं ठीक हूँ। अमायरा के जवाब को सुनने के बाद अलमारी से अमायरा के कपड़ों को निकलते हुए उसकी माँ ने कहा, अच्छा तो फिर उठो और जल्दी से जाकर तैयार हो जाओ, वैसे भी लेट हो रही हो तुम, आज परीक्षा नहीं है क्या तुम्हारी? उद्धरण चिन्ह। अमायरा ने जब अपनी माँ की बातों को सुना तो उसने अपनी नज़रें दीवार घड़ी की तरफ की और फिर घड़ी में बज रहे समय को देखते हुए उसने अपना माथा पीट लिया। अमायरा की माँ ने उसको कपड़े पकड़ते हुए कहा, अच्छा अब तुम तैयार हो जाओ, मैं जा रही हूँ, अभी मुझे नाश्ता भी तो बनना है।
अपनी माँ के जाने के बाद अमायरा ने अपने कपड़े उठाए और फिर वो वॉशरूम की तरफ जाते हुए अपने आप में बदबदाने लगी, चल बेटा अमायरा, जल्दी रेडी हो जा, वरना आज अगर तू एग्जाम एग्जाम के दिन लेट हो गई ना तो गया तेरा एग्जाम एग्जाम। उद्धरण चिन्ह। अमायरा कुछ देर बाद नहाकर बाहर आई। उसने अपने बालों को टावल टावल से बंधा हुआ था। वो सीधा चलकर ड्रेसिंग टेबल ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ गई। उसने अपने बालों को सुखाया और फिर वो तैयार होने लगी। अमायरा ने अपने फोन पर आई हुई काफी सारी मिस कॉल को देखते हुए कहा, अरे आज तो पक्का मर गई। एक तो पहले ही मैं आज लेट हूँ और ऊपर से इस काजू की बच्ची के इतने सारे मिस कॉल, आज तो पक्का ये मुझे छोड़ने वाली नहीं है, आज तो पक्का ये मुझे बहुत सुनने वाली है। अमायरा ने अपना मुंह बिगड़ते हुए अपनी दोस्त की नकल उतरते हुए कहा, देख अमू अमायरा, आज हम फिर लेट हो गए ना, और वो भी सिर्फ तेरी वजह से। उद्धरण चिन्ह। थोड़ी देर बाद अमायरा सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी। उसने long skirt with printed off shoulder top पहना हुआ था, साथ में एक खूबसूरत घड़ी जो कि उसने अब कलाई पर बांधी हुई थी। अमायरा को सजने संवरने की ना तो जरूरत थी और ना ही उसको इस सब का कोई शौक, वो बिना मेकअप के भी बेहद खूबसूरत लगती थी। अमायरा सीढ़ियों से उतरकर नीचे आई। उसने डाइनिंग टेबल के पास जाते हुए उसने अपने दादाजी और दादी माँ के गले से गलते हुए कहा, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग दादू एंड गुड मॉर्निंग दीदा। उद्धरण चिन्ह। अपनी प्यारी सी पोती के सिर को सहलाते हुए अमायरा के दादाजी और दादी माँ ने उसको भी गुड मॉर्निंग विश किया। अपने दादाजी और दादी माँ को गुड मॉर्निंग विश करने के बाद अमायरा ने अपने पापा और मम्मी को भी उनके गले से लगते हुए गुड मॉर्निंग विश किया। अमायरा के गले से लगते हुए उसके पापा और मम्मी ने कहा, गुड मॉर्निंग अमायरा, अच्छा अब चलो बैठकर नाश्ता कर लो। उसके बाद वो सभी डाइनिंग टेबल पर बैठ गए और अपना अपना नाश्ता करने लगे। अमायरा के पापा अपना नाश्ता करते हुए अमायरा से बोले, बेटा अमायरा, आज तो आपका एग्जाम एग्जाम है ना, तो फिर मैं ऐसा करता हूँ कि आज आपको मैं कॉलेज छोड़ देता हुआ, तो आप जल्दी से तैयार हो जाना, हम नाश्ता करने के बाद घर से निकल जाएंगे। अपने पापा की बातों को सुनने के बाद अमायरा ने उन्हें समझते हुए कहा, इसकी ज़रूरत नहीं है पापा, क्योंकि काजल काजू आ रही है मुझे लेने के लिए, मैं उसके साथ कॉलेज चली जाऊंगी, आप आराम से ऑफिस जाए, आप फिक्र मत कीजिए, हम साथ में चले जाएंगे। कुछ देर बाद सभी ने नाश्ता कर लिया था और अमायरा के पापा और उसके दादाजी अपने ऑफिस के लिए भी जा चुके थे। तो चलिए अब मैं आप सभी को मिलवाती हूँ हमारी कहानी की हीरोइन और उसके परिवार से। अमायरा शर्मा। तो मिलिए हमारी इस कहानी की हीरोइन से, नाम जो कि आप सब पहले ही पढ़ चुके हो, अमायरा शर्मा। ये इक्कीस साल की है, रंग गोरा, गहरी भूरे आंखें जिनमें एक बार कोई अगर देख ले तो बस डूब ही जाए, कद काठी पाँच फुट दो इंच की लंबाई के साथ बेहद खूबसूरत तराशा हुआ बदन, जिसको कोई एक नज़र देख ले तो अपनी नज़रें उस पर से हटा ही ना पाए। अमायरा इस वक्त बा फाइनल ईयर में है।
स्वभाव, हमेशा सच बोलना, दूसरों की हेल्प करना, अपने काम से काम रखना और एक राज की बात, इन्हें इस दुनिया में सिर्फ एक भूतों के अलावा और किसी भी चीज़ से डर नहीं लगता। लक्ष्य अमायरा को अपने जीवन में दूसरों की मदद के लिए काम करना यानी समाज सेवा, और उसे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। अमायरा को अगर अपने लिए कुछ चाहिए तो वो है एक सच्चा प्यार। अमायरा का मानना है कि सच्चा प्यार सिर्फ एक बार होता है और वो भी जन्म जन्मांतर के लिए, और उसको भी अपने उसी सच्चे प्यार की तलाश है। तो अब मिलवाते हैं आपको इनके परिवार से। शर्मा परिवार न्यू दिल्ली का एक बड़ा और इज्जतदार परिवार है। लोग इनके मददगार स्वभाव की वजह से इस परिवार की काफ़ी इज्जत करते हैं। इनका मानना है कि इंसान को इंसान समझा जाना चाहिए, ना कि उन्हें उनके पैसों से तोला जाना चाहिए। यही संस्कार और शिक्षा इन्होंने अपने घर के बच्चों को भी दिए। शर्मा फैमिली में कुल छह लोग रहते हैं। परिवार में सबसे बड़े हैं सिद्धार्थ शर्मा जी, इनकी उम्र पैंसठ साल है और इनका कपड़ों का कारोबार है। Sharma textile, Sharma manufacturers and Sharma wholesale. इनकी पत्नी मीरा शर्मा जी, इनकी उम्र तिरसठ साल है। यह एक कुशल गृहिणी है और साथ ही ये एक बहुत सुलझी हुई महिला है। इन्होंने अपने परिवार को बहुत अच्छे से संभाला है। घर के अंदर बॉस बॉस यही है। घर के मामलों में इनकी ही चलती है। इनका एक ही बेटा है अद्विक शर्मा, उम्र 45 साल है। ये अपने पिता के साथ शर्मा टेक्सटाइल को संभालते हैं। अद्विक जी एक समझदार और मेहनती व्यक्ति है। इन्हें इंसान को परखने की अच्छी समझ है। तो अब मिलते हैं इनकी पत्नी श्रेया शर्मा जी से। ये एक गृहिणी है और ये स्वभाव से काफ़ी भोली भाली है। इन्हें सिर्फ अपने परिवार और घर से मतलब है। इन्हें ईश्वर में बहुत विश्वास है। ये एक अच्छी पत्नी, एक अच्छी बहू और एक अच्छी माँ है। अद्विक जी और श्रेया जी के दो बच्चे हैं। बड़ा बेटा शिवांश शर्मा जो 24 साल का है और मुंबई हॉस्टल में पढ़ रहा है। दूसरी उनकी लड़की अमायरा, जिससे आप सभी अभी थोड़ी देर पहले मिल चुके थे। तो अब वापस आते हैं कहानी में। अमायरा काफ़ी हड़बड़ी में नाश्ता करते हुए बोली, आज तो पक्का लेट होने वाला है और पता नहीं ये काजू की बच्ची कहाँ रह गई। उद्धरण चिन्ह। अमायरा ने इतना कहा ही था कि उतने में दरवाजे की ओर से आवाज आई, मैं आ गई। अमायरा ने दरवाजे की तरफ देखा तो वहां उसकी दोस्त काजल खड़ी थी। उसको देखते हुए अमायरा ने काजल को ताना मरते हुए मजाक में कहा, हाँ शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर। उद्धरण चिन्ह। अमायरा के ताने को सुनकर काजल ने मासूम सा चेहरा बनाते हुए मीरा जी के पास आते हुए कहा, देखिए ना दादी जी, आपकी प्यारी पोती कैसे मुझे ताने मार रही है। काजल की मासूम सी शक्ल को देखते हुए मीरा जी ने उसके चेहरे को प्यार से सहलाते हुए कहा, अरे मेरी काजू बिटिया को कोई कुछ नहीं कहेगा। मीरा जी की बातों को सुनकर काजल ने गर्व से अपने कंधों को पूरे आत्मविश्वास के साथ उचकाते हुए कहा, देख अमायरा, दादी मुझे तुझसे ज्यादा प्यार करती है। काजल की बातों को सुनकर अमायरा ने झूठा गुस्सा दिखाते हुए कहा, हाँ हाँ दादी, आप तो सिर्फ काजू को प्यार करती हो, जैसे मैं तो आपकी पोती हूँ ही नहीं। अमायरा के ऐसे नाराज होने को देख मीरा जी, अमायरा की दादी माँ, ने उसको अपने गले से लगते हुए कहा, अरे मेरी बच्ची, दादी तुम दोनों से बहुत प्यार करती है।
अमायरा और काजल की इन नाटक नौटंकी को देखते हुए श्रेया जी ने कहा, अरे बच्चों, अगर तुम्हारा ये मेलोड्रामा हो गया हो तो चलो बेटा काजल तुम भी नाश्ता कर लो, मैंने आज तुम्हारे पसंदीदा आलू के पराठे बनाए हैं। श्रेया जी ने प्यार से काजल को नाश्ता करने के लिए कहा, चलो आ जाओ जल्दी से। श्रेया जी के कहने पर काजल ने उनको प्यार से मना करते हुए कहा, नहीं नहीं आंटी जी प्लीज़, बहुत देर हो रही है। उसके बाद काजल अमायरा को नाश्ते की टेबल से खड़ा करते हुए बोली, अब चल भी भुकल कहीं की, वरना ऐसा ना हो कि एग्जामिनर एग्जामिनर हमें एग्जाम एग्जाम देने ही ना दे। उद्धरण चिन्ह। अपने मुंह में पराठे के आखिरी टुकड़े को डालते हुए अमायरा खड़ी हो गई। अपने हाथों को अच्छे से धोकर उसने पहले अपनी दादी माँ और फिर अपनी मम्मी का आशीर्वाद लिया। अमायरा के साथ ही काजल भी उन दोनों का आशीर्वाद लेकर अमायरा के साथ आगे बढ़ गई। वो दोनों सीधा घर में बने मंदिर में भगवान के सामने अपने दोनों हाथों को जोड़ते हुए प्रार्थना करने लगी। काजल ने अपनी मासूम आंखों से भगवान जी को बड़ी उम्मीदों के साथ देखते हुए कहा, प्लीज़ भगवान जी इस सब्जेक्ट में प्लीज़ बचा लेना, मैं आपको सवा किलो देसी घी के मोतीचूर के लड्डू चढ़ाऊंगी। काजल की इस तरफ की बातों को सुनते हुए अमायरा ने उसके मजे लेते हुए कहा, हाँ हाँ भगवान जी इस मंदबुद्धि को बचा लेना, मैं आपको सवा किलो और लड्डू चढ़ा दूंगी। अमायरा के मुंह से अपने लिए मंदबुद्धि सुनकर काजल ने अपने दोनों हाथों को अपनी कमर पर रखकर चित्ते हुए अमायरा से कहा, अच्छा तो मैं मंदबुद्धि और तू जैसे महाज्ञानी। हाँ। उद्धरण चिन्ह। काजल के ऐसे चिढ़ जाने को देख अमायरा ने उसको शांत करते हुए कहा, अच्छा अच्छा ठीक है, नहीं कहूंगी तुझे मंदबुद्धि, अब खुश। उसके बाद दोनों ने भगवान से प्रार्थना की और फिर एक साथ कॉलेज के लिए घर से निकल गई। कहानी में आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। तो क्या लगता है आप सबको, क्या ये दोनों कॉलेज टाइम से पहुंच पाएंगे? Love of devil king only on pocket novel पर। And please like, share and comments please. And please novel को रिव्यू जरूर देना प्लीज़ प्लीज़। और bye, see you soon. And आपको ये चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ जरूर कमेंट्स करके बताना। चटू एक दो इतिहास का पेपर अब तक आपने पढ़ा। खुशी का आज एग्जाम है और उसकी बेस्ट फ्रेंड उसे कॉलेज के लिए लेने आती है। वो दोनों भगवान का आशीर्वाद लेकर घर से निकालते हैं। अब आगे खुशी और काजल घर से निकालकर मेट्रो स्टेशन की ओर बढ़ गए। काजल ने लगभग भागते हुए अमायरा से कहा, खुशी जल्दी चल, देर हो जाएगी। अमायरा ने परेशान होते हुए अपनी दोस्त काजल से कहा, यार चल तो रही हूँ, अब उड़कर थोड़ी ना जा सकते हैं। काजल ने ताना मारने के अंदाज में कहा, अच्छा जी देखो मैडम के ड्रामे, पहले तो लेट करवा दिया और अब नखरे दिखा रही है। ऐसे ही लड़ते झगड़े हुए दोनों मेट्रो में बैठे गई। अमायरा ने काजल को समझते हुए प्यार से पूछा, क्या हुआ काजल, तू इतनी चिचड़ी क्यों है आज, हाँ बता मुझे। अमायरा के पूछने पर काजल ने उसको बता दिया कि आज उसे पेपर की काफ़ी टेंशन हो रही थी, इसलिए वो आज वो इस गुस्से में थी।
अमायरा और काजल ऐसे ही बात करते हुए कॉलेज पहुंच गए। Women's college Delhi university. दोनों कॉलेज में इंटर ही किया ये कि अचानक किसी ने आके उन दोनों को पीछे से गले लगा लिया। अमायरा और काजल ने जब देखा तो उन्होंने प्यार से कहा, अरे शिवी, तुम यहाँ गेट पर क्या कर रही हो? इस पर शिवी ने तुरंत जवाब दिया, मैं तो यहाँ अपने दोनों बेस्ट फ्रेंड्स का वेट कर रही थी। शिवी ने उसके बाद कहा, होने वाला है, चलो चलते हैं, एग्जाम स्टार्ट एग्जाम स्टार्ट। ये बोल वो तीनों क्लास में चले गए। क्लासरूम क्लास में आने के बाद शिवी ने उन दोनों को देखते हुए कहा, तुम दोनों को क्या लगता है, पेपर हार्ड हार्ड आएगा या इजी इजी? शिवी के ऐसे पूछने पर अमायरा ने कहा, जो भी हो हमारी तैयारी तो पूरी है और मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि इस पेपर को जितना हो सके उतना अच्छे से करने की। अमायरा का जवाब सुनने के बाद काजल ने अपना मासूम का चेहरा बनाते हुए कहा, काश ये एग्जाम होते ही ना, कितना अच्छा होता है ना। लेकिन अब तीन कर भी क्या ही सकते हैं, बस कर लेंगे जो होगा, बाकी तो सब राम भरोसे है। काजू की बातें सुन सब हंसने लगे और उसका मुंह बन गया। कुछ देर बाद टीचर सभी को क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन पेपर बांटने लगी। पेपर देख अमायरा पेपर को बहुत ध्यान से पढ़ने लगी और फिर मन लगाकर अपना पेपर करने लग गई। शिवी भी फुल कंसंट्रेशन फुल कंसंट्रेशन के साथ अपना पेपर करने में लग गई। लेकिन हमारी बेचारी काजू मतलब कि काजल का हाल कुछ ठीक नहीं था। उसकी तो शकल को देखने से ऐसा लग रहा था कि जैसे वो क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन पेपर को नहीं बल्कि अपने जानी दुश्मन को देख रही हो। तीन घंटे बाद क्लासरूम के बाहर तीनों पेपर के बारे में कुछ डिस्कशन डिस्कशन कर रही थी। अमायरा ने उन दोनों से पूछा, ग्यारह कैसा रहा तुम्हारा पेपर? उद्धरण चिन्ह। जिस पर काजल ने अपने सीने पर हाथ रखकर एक गहरी सांस लेते हुए कहा, जैसा भी था चलो बला टली। सत्रह। उसके इस जवाब पर शिवी से उसकी हंसी कंट्रोल नहीं हो पाई। लेकिन अमायरा ने काजू को प्यार से मगर डांटते हुए कहा, ऐसे नहीं बोलते हैं काजू माँ, विद्या का अपमान होता है। और फिर अमायरा एक मुस्कुराहट के साथ बोली, चलो कैंटीन चलते हैं, बहुत भूख लगी है यार, तुम दोनों को नहीं लगी क्या? अमायरा के पूछने पर उन दोनों ने जल्दी से अपना सिर हाँ में हिला दिया। तीनों कैंटीन की ओर जा ही रही थी कि एक लड़की उनसे जानबूझकर टकराए और फिर शिवी को काफ़ी कुछ सुनने लगी। दो लड़की यानी नीति कपूर, एक अमीर घर की बदतमीज और बिगड़ैल लड़की जिसे अपनी खूबसूरती और अमीरी पर कुछ ज़्यादा ही घमंड था। नीति शिवी को ऊपर से नीचे तक देख अपना मुंह बिगड़ते हुए अपनी चम्मचियों से बोली, यार सच में हमारे कॉलेज का स्टैंडर्ड कितना नीचे गिर गया है ना, देखो तो पता नहीं आजकल कैसे कैसे लोगों को कॉलेज में एडमिशन एडमिशन मिल जाता है, जिन्हें न तो चलने की तमीज है और न ही कपड़े पहनने का ढंग। ये सब बातें उसने शिवी, काजल और अमायरा को देखते हुए कही थी। अब इतना सब सुनने के बाद अमायरा से और बर्दाश्त नहीं हुआ और फिर उसने नीति को पलटकर जवाब देते हुए कहा, वैसे दोस्तों यहाँ लोगों को शायद ये पता ही नहीं है कि कॉलेज पढ़ने आते हैं ना कि फैशन शो में कैटवॉक करने।
अमायरा ने शिवी और काजल के साथ मिलाकर नीति का मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोली, लगता है मैडम गलत पते पर आ गई। और फिर अमायरा ने नीति की तरफ पलटते हुए कहा, so miss Kapoor, so miss Kapoor, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये कॉलेज है, ओके दूं। नीति अमायरा की बातों को सुनकर गुज में कुछ कहने को हुई ही थी कि शिवी और काजल अमायरा के सामने आकर खड़ी हो गई और फिर उन दोनों से काफ़ी डरावने एक्सप्रेशन एक्सप्रेशंस दिए, जिन्हें देख वो पैर पटकती हुई गुस्से में चली गई। कुछ देर बाद कैंटीन में शिवी ने अमायरा को शाबाशी देते हुए कहा, नकचड़ी नीति को, यार तूने क्या जवाब दिया उस। अमायरा ने शिवी की बात का जवाब देते हुए कहा, और नहीं तो क्या वो अमीरजादी मेरे दोस्तों को कुछ भी सुना देगी और मैं चुपचाप ये देखती रहूं, ऐसा हो ही नहीं सकता। इस पर उन दोनों की बातों को सुनने के बाद काजल ने कहा, बिल्कुल सही किया तूने, वैसे भी हम दोनों तुझे बचपन से जानते हैं, तू कभी भी पहल नहीं करती झगड़ने में, लेकिन अगर कोई हम दोस्तों पर उंगली उठता है तो फिर तू उसे अच्छा खासा सुनती है। अमायरा ने उन दोनों को शांत कराया और फिर कहा, अच्छा अब ये सब छोड़ो, चलो कुछ ऑर्डर करते हैं। तीनों ने अपना अपना ऑर्डर कर दिया और फिर आपस में बातें करने लगी। अमायरा ने उन दोनों को देखते हुए उनसे पूछा, तो अब क्या प्लान है, एग्जाम तो खत्म हो गए और अब एक हफ्ते की छुट्टी है, क्या करे, कुछ सोचा है? शिवी ने कुछ देर सोचा और फिर उसने कहा, सिर्फ सोऊंगी और टीवी टीवी देखूंगी, और क्या करना है, मैं तो आराम। उसकी बातों को सुनकर काजल ने थोड़ा सोचते हुए कहा, यार एक शादी है मामा के घर पे मेरी कज़न सिस्टर की, तो मुझे तो वह वहाँ जाना पड़ेगा। अमायरा ने निराश होते कहा, इसका मतलब मैं अकेली घर पर बोर होने वाली हूँ। वो सभी बातें कर ही रही थी कि तब तक उनका ऑर्डर भी आ गया था और फिर सभी अपना अपना खाना खाने लगी। कॉलेज ओवर होने के बाद उन तीन ने मॉल में घूमने का प्लान किया था। जी एस मॉल। अमायरा ने शिवी और काजल से सवाल पूछते हुए कहा, हम मूवी देखे क्या, काफ़ी दिन हो गए हैं। काजल ने क्यूट सा फेस बनाकर कहा, मैं डिसाइड करूँगी, प्लीज़ प्लीज़ हम ना हॉरर मूवी देखेंगे, ठीक है? अमायरा और शिवी ने उसकी बातें मान ली और फिर तीनों मूवी देखने चले गए। दो घंटे और तीस मिनट बाद अमायरा काफ़ी डरी हुई थी, उसको भूतों से काफ़ी डर लगता था, लेकिन अपने दोस्तों के लिए उसने काफ़ी हिम्मत करके ये मूवी देखी थी। काजल ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे समझाते हुए कहा, यार अमायरा तूने सारा मजा खराब कर दिया मूवी का, तू इतना क्यों डरती है? शिवी ने अपना माथा पीटते हुए कहा, अरे यार वो सब असली थोड़ी ना था और मैं ना तुझसे बहुत नाराज हूँ यार, तू मेरी फ्रेंड होके भूतों से डरती है, नाक काटवा दी तूने हमारी। अमायरा ने मासूम सा फेस बनाकर कहा, अब तुम लोगों को नहीं लगता डर और मुझे लगता है, इसमें मेरी गलती थोड़ी है। शिवी और काजल ने अपने दोनों हाथों से कान पकड़ के रिक्वेस्ट करते हुए कहा, अच्छा अच्छा, ok sorry sorry very sorry, अब चल माफ कर दे, आगे से नहीं करेंगे। अमायरा के चेहरे पे एक हल्की सी मुस्कान आ गई उन दोनों की हरकतें देखकर और फिर उसने कहा, अच्छा ठीक है, इस बार माफ कर दिया, लेकिन नेक्स्ट टाइम ऐसा मत करना, ओके।
इस पर उन दोनों ने अपने दोनों हाथ जोड़कर विनती करते हुए कहा, माते आप जो आपने हम तुच्छ बालकों को माफ किया, धन्य हो। अमायरा ने उन्हें अपनी आंखें देखते हुए कहा, चलो चलकर आइसक्रीम खाए, अगर ये ड्रामा हो गया हो तो। वो दोनों हाँ बोला और फिर एक साथ आइसक्रीम खाने चले गए। सबने आइसक्रीम को एंजॉय एंजॉय किया और फिर सबने गेमिंग थ्री एरिया में काफ़ी सारे गेम्स खेले। अमायरा ने फिर काजल से पूछा, अच्छा काजू तू अपनी कज़न सिस्टर की शादी में क्या पहनने वाली है? काजल ने कुछ सोचते हुए कहा, आ देखती हूँ, अभी कुछ सोचा तो नहीं है वैसे। शिवी ने कहा, एक काम करते हैं, हम दोनों मिलकर तेरे लिए कोई अच्छी सी ड्रेस डिसाइड कर लेंगे। काजल ने थकी सी आवाज में कहा, अच्छा ठीक है, पर अभी मैं काफ़ी थक गई हूँ तो कल करते हैं शॉपिंग, ओके। अमायरा ने काजल से कहा, ओके ठीक है, तो कल हम सब इसी मॉल में मिलते हैं, टाइम डिसाइडेड करके बता देना, ओके। फिर सभी मॉल से निकाल गए। शिवी का घर ऑपोजिट साइड में पड़ता था, इसलिए वो उन दोनों को बाय बोलकर चली गई। अमायरा और काजल का घर पास में ही था, इसलिए वो दोनों साथ में घर के लिए निकाल गए। कोष्टक रास्ते में अमायरा और काजल बातें करते हुए अपने अपने घर पहुंच गए। खुशी का घर। अमायरा ने आते ही अपनी माँ जो किचन में काम कर रही थी उन्हें गले लगाते हुए कहा, मैं आ गई। प्रिया जी ने अमायरा के गालों पर प्यार से अपना हाथ रखकर पूछा, मेरी बेटी आ गई, कैसा रहा तुम्हारा पेपर? उद्धरण चिन्ह। एक अच्छा, अमायरा ने चहकते चहकते हुए जवाब दिया, बहुत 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 अच्छा। प्रिया जी ने प्यार से अमायरा से कहा, अच्छा चल पहले जाकर हाथ मुंह धो ग्यारह के फिर आके खाना खा लेना, ठीक है। अमायरा ने थकी सी शकल बनाकर कहा, नहीं माँ, मैंने काजल और शिवी के साथ खा लिया था और मॉल में घूमने की वजह से मैं काफ़ी थक गई हूँ, तो मैं जाकर थोड़ा आराम करूँगी। खुशी की माँ ने उससे कहा, ठीक है, जा जाकर आराम कर ले। किचन से निकालकर अमायरा अपने रूम में चली गई और फिर अलमारी से अपने कपड़े लेकर शावर लेने के लिए चली गई। आगे जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING of bye see you soon three eight तीन राजस्थान की यात्रा। अब तक आपने पढ़ा। अमायरा का हिस्ट्री का पेपर था, जिसे देने के बाद तीनों दोस्त मिलकर मॉल गई और वहां पर उन्होंने काफ़ी एंजॉय किया। फिर वह सब काजल के लिए शॉपिंग करने का प्लान बनाकर अपने अपने घर निकल गई। अमायरा कॉलेज से आकर सीधा अपनी मां से बात करने के बाद अपने कमरे आती चली गई और फिर वो अलमीरा से कपड़े लेकर शावर लेने के लिए चली गई। अब आगे तीस मिनट बाद अमायरा बाथरूम से बाहर आई। उसके हाथों में एक टावल था जिससे वो अपने सूख रही थी। वो अपने बालों को सुखाकर बेड पर लेट गई और फिर थकावट होने की वजह से उसे जल्द ही नींद आ गई। शाम के सात बजे बजे की माँ श्रेया जी ने अमायरा को नींद से उठते हुए कहा, बेटा अमायरा चलो उठो, शाम हो गई है, उठो बेटा और डिनर करने चलो। अमायरा ने अपनी माँ की आवाज़ सुनकर नींद से जागते हुए बोली, ओक मम्मा।
मैं अभी पाँच मिनट में फ्रेश होकर आती हूँ। ये बोल वो बाथरूम में चली गई। अमायरा फ्रेश होकर अपने कमरे से निकलकर डाइनिंग रूम की तरफ बढ़ गई और फिर वहां पर आकर उसने सभी को गले मिलकर ग्रीट किया। उसके बाद उन सभी ने अपना अपना डिनर स्टार्ट किया। अद्विक जी, अमायरा के पापा, अपना खाना खाते हुए अमायरा से बोले, बेटा आपका एग्जाम कैसा था आज? अमायरा ने अपने पापा की बातों का जवाब देते हुए खुशी के साथ कहा, बहुत बहुत अच्छा पापा। अविक जी ने सवाल पूछते हुए कहा, ये आपका लास्ट एग्जाम था है ना? अपने पापा के पूछने पर अमायरा ने अपनी गर्दन हाँ में हिला दी और फिर उसने उन्हें बताया कि उसको एक हफ्ते दी गई थी। अद्भविक जी ने क्यूरियस होते हुए अमायरा से पूछा, तो अब आपका क्या प्लान है छुट्टियों में करने का? अमायरा ने जवाब दिया, अभी डिसाइड नहीं किया है कुछ भी, लेकिन कल मैं शिवी और काजल मॉल जा रहे हैं शॉपिंग के लिए, क्योंकि काजल की कजिन सिस्टर की शादी है इसलिए तो हम सब उसकी मदद करेंगे ड्रेस डिसाइड करने में, इसीलिए तो क्या हम जा सकते हैं कल मॉल? अमायरा ने रिक्वेस्ट करते हुए कहा। ये सुनने के बाद संजय जी ने थोड़ी देर सोचा, फिर उन्होंने हाँ कर दी और फिर सभी डिनर करने के बाद अपने अपने कमरों में सोने चले गए। नेक्स्ट मॉर्निंग डाइनिंग टेबल पर सभी अपना अपना ब्रेकफास्ट कर रहे थे। ब्रेकफास्ट करने के बाद अमायरा के पापा और दादाजी अपने ऑफिस के लिए निकाल गए। उनके दोनों के जाने के बाद अमायरा की माँ और दादी जी भी घर के कामों में लग गई। उसके बाद अमायरा ने अपनी माँ की किचन में मदद करवाई। ऐसे ही शाम हो गई। तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर काजल अमायरा को लेने उसके घर आ गई और फिर वो दोनों मिलकर मॉल के लिए निकल गई। वहीं शिवी सीधा मॉल पहुंच भी चुकी थी। शाम के चार बज के बीस minute G S mall New Delhi. Amaira और काजल मॉल पहुंचकर शिवी को ढूंढते हुए इधर उधर घूम रहे थे और फिर जल्दी है शिवी उन्हें मॉल के अंदर मिल जाती है जो उन्हीं का वेट कर रही थी। उन दोनों को देख वो उन दोनों के पास आ गई। शिवी ने एकाएक उन दोनों से सवाल पूछते हुए कहा, कहाँ रह गए थे तुम दोनों? उद्धरण चिन्ह। अमायरा और काजल ने एक साथ जवाब दिया कि उन्हें ट्रैफिक जाम की वजह से लेट हो रहा था। ये बोल वो तीनों एक लेडी सेशन में चले गए। अमायरा ने कहा, अच्छा काजू तू क्या लेगी, कुछ सोचा है क्या तूने? वैसे मैंने कुछ नहीं सोचा है, काजल ने खुशी को कंफ्यूज होते हुए कहा, वैसे मैंने कुछ नहीं सोचा है। इस पर शिवी ने कहा, अच्छा ठीक है, पहले हम कुछ ड्रेसेस ट्राई करके देख लेते हैं, फिर उसमें से जो बेस्ट होगी उसे फाइनल कर देंगे। शिवी ने काजल और अमायरा को अपना आइडिया बताते हुए ये सब। फिर स्टोर स्टाफ ने उन्हें काफ़ी सारी वैरायटी दिखाई, जैसे anarkali suit, gown, crop top and skirt और मॉडर्न साड़ी। तीन। काजल ने एक एक करके सारी वैरायटी में से कुछ ड्रेसेस ट्राई सभी ने काजल के लिए एक ग्रे कलर का गाउन सेलेक्ट किया। उसमें सीक्वेंस वर्क का काम किया गया था, जिस वजह से उसे में शिमरी या ग्लिटरी इफेक्ट नजर आ रहा था, जो कि उस गाउन को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देने का काम कर रही थी। उन सभी को वहाँ शॉपिंग करते हुए लगभग उन्हें दो घंटे बीत चुके थे और फिर वे सभी शॉपिंग के बाद घर के लिए निकाल गए। अमायरा ने अपना हॉलिडे अपने परिवार के साथ बिताया और ऐसे ही एक हफ्ता कब बीत गया कुछ लाया नहीं चला। एक हफ्ते बाद women's college Delhi university holidays के बाद अमायरा और काजल साथ में कॉलेज आए। वो दोनों सीधा अपनी क्लास में चले जाते हैं। उनके क्लास में आने के कुछ देर बाद शिवी भी आकर उनसे अपनी और उसकी मुलाकात के बारे में ना बताने के लिए कहा। शिवी ने काफ़ी उत्साहित होकर काजल से पूछा, वैसे काजल कैसा रहा तेरा हॉलिडे और हाँ शादी कसी रही, तूने तो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया होगा। काजल ने अपने हाथों के इशारों के साथ खुशी और शिवी से सवाल किया, मैंने तो बहुत इंजॉय किया, लेकिन तुम दोनों ने क्या क्या किया मुझे ये बताओ। हाँ, शिवी ने एक्साइटेड होकर जवाब दिया, बिताए मैंने तो अपनी छुट्टियां शिमला में। और ये सुनने के बाद काजल और अमायरा का रिएक्शन आया, वन क्या। उनका रिएक्शन देखने के बाद शिवी ने उन दोनों को एक्सप्लेन करते हुए कहा, वो पापा को कुछ कम से शिमला जाना था और मेरी भी छुट्टियां चल रही थी, तो इसलिए हम सब शिमला के लिए निकाल गए। अब बारी थी अमायरा की। उसने मासूम सा चेहरा बनाकर कहा, मैंने घर पर माँ की किचन में मदद की और सभी के साथ अपना समय बिताया। बातें करने के बाद सभी अपनी सीट्स पर जाकर बैठ गई और फिर कुछ ही देर बाद उनकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी थी। तीसरी क्लास हिस्ट्री की थी। हिस्ट्री टीचर क्लास के अंदर आकर कुछ बोलना चाहते थे, लेकिन सभी का ध्यान उनकी ओर नहीं था, तो उन्होंने ने सभी स्टूडेंट्स का ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए थोड़ा जोर से कहा, ओके स्टूडेंट्स, आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है। इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट ये सुनकर सारी क्लास में खुसुर फुसुर होने लगी। और फिर एक स्टूडेंट जिसका नाम आशी है, उसने कहा कि सर किस चीज़ की अनाउंसमेंट आप करने वाले हो? आशी के इस सवाल का जवाब देते हुए उसने अपनी जान दाव पर सर से कहा, स्टूडेंट्स आप सभी को एक हफ्ते के लिए राजस्थान लेकर जाया जा रहा है। क्लास में एक्साइटमेंट और क्यूरियोसिटी का मिला जुला माहौल बना गया था। सर ने आगे बताया, बच्चों ये ट्रिप सभी के लिए कंपलसरी कंपलसरी है, क्योंकि इस ट्रिप में आप सभी को ऐतिहासिक जगहों पर ले जाया जाएगा और ट्रिप से लौटने पर आप सभी को एक असाइनमेंट सबमिट करना है, जिसके नंबर आप सभी के फाइनल एग्जाम में जाए गए। सर की बात खत्म होने के बाद सभी स्टूडेंट्स आपस में बात करने लगे। उन्हें शांत करवाते हुए टीचर ने कहा, ओके तो बच्चों आप सभी अपने क्लास टीचर से ट्रिप की पूरी जानकारी ले सकते हैं। ये बोल वो अपना पढ़ना शुरू करते हैं। क्लास खत्म होने के बाद कॉलेज कैंटीन में अमायरा, काजल और शिवी अपना लंच करते समय ट्रिप के बारे में डिस्कस करते हुए आसपास देख रही थी। अमायरा ने एक्साइटेड और खुश होकर कहा, उसका चेहरा ट्रिप की वजह से खिल उठा था, यार वाओ, हम सब एक साथ ट्रिप पर जाने वाले हैं, मैं तो सोच सोच कर काफ़ी एक्साइटेड हो रही हूँ, यार मजा आने वाला है। शिवी ने भी उत्साहित होकर जवाब दिया, हो यार मजा तो जरूर आने हाँ वाला है, हम सभी कभी एक साथ ट्रिप पर नहीं गए ना।
और इस बार हम सब मिलकर एंजॉय करेंगे। काजल ने थोड़ा गंभीर होकर कहा, लेकिन इससे पहले हम सबको अपने घर से परमिशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि सर ने साफ साफ कहा है कि परमिशन के बिना हम में से किसी को भी जाने की इज्जत नहीं मिलेगी। काजल की बात सुनकर अमायरा थोड़ी परेशान हो गई। तो क्या लगता है आप सबको खुशी की परेशानी की वजह क्या हो सकती है और क्या खुशी को परमिशन मिलेगी ट्रिप के लिए? जानने के लिए पढ़ते रहे love of devil king only on pocket novel पर। Of bye, see you soon and please like, share and comments please. च फोर एट फोर यात्रा की अनुमति। अब तक आपने पढ़ा आपने पढ़ा कि छुट्टियों के बाद सभी कॉलेज आते हैं। फिर उन्हें हिस्ट्री टीचर के द्वारा बताया जाता है कि पूरी क्लास को राजस्थान लेकर जाया जा रहा है। ये ट्रिप सभी स्टूडेंट्स के लिए कंपलसरी है और इस ट्रिप के बाद उन सभी को असाइनमेंट सबमिट करना पड़ेगा जिसके नंबर फाइनल एग्जाम में जोड़े जा गए। फिर तीनों दोस्त ट्रिप के लिए पेरेंट्स की परमिशन के बारे में डिस्कस करते हैं। अब आगे काजल की बातों को सुनकर खुशी के चेहरे पर परेशानी के भाव आ गए। फिर खुशी ने मायूस होकर उन दोनों से कहा, दोस्तों तुम्हें तो पता है कि मेरे घर वाले मुझे लेके कितने प्रोटेक्टिव नेचर के हैं, मेरा ऐसे अकेले, वो भी इतने दूर जाना बिल्कुल नहीं माने गए। वो खुशी की बातों को सुनकर काजल और शिवी ने उसे समझते हुए कहा, खुशी हम कोई घूमने थोड़ी ना जा रहे हैं, हम तो सिर्फ कॉलेज के असाइनमेंट के लिए की वजह से ही तो जा रहे हैं। देख, उन दोनों की बातों को सुनकर खुशी ने कहा, वैसे तुम बात तो सही कह रही हो, हम वहाँ असाइनमेंट के लिए ही तो जा रहे हैं। मैं ना दादी जी और दादाजी को मना लूंगी, फिर पापा को मुझे परमिशन देनी ही पड़ेगी। ये कहते वक्त खुशी के चेहरे पर एक अलग ही खुशी झलक रही थी। इन सभी बातों के बाद सभी फिर से अपनी अपनी क्लास अटेंड करने चली गई। कॉलेज ओवर होने के बाद सभी अपने अपने घर के लिए निकाल गए। खुशी अपने घर आ जाती है। खुशी काफ़ी नर्वस फील कर रही थी। वो सोच रही थी कि वो कैसे अपने पेरेंट्स को ट्रिप पर जाने के लिए मनाए। खुशी अपनी सोच में गुम चल रही थी कि अचानक वो अपनी दादी जी से टकरा गई, जिस वजह से दादी जी अपना संतुलन खो दी और नीचे गिरने ही वाली थी कि उन्हें खुशी की माँ प्रिया जी ने बचा लिया। अरे खुशी किस सोच में इतना खोई हुई हो कि आते जाते लोग तुम्हें नजर ही नहीं आ रहे हैं, खुशी की माँ ने उसे थोड़ा डांटे हुए कहा। I am really sorry दादी, वो मेरा ध्यान कहीं और था, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, खुशी ने सॉरी फील करते हुए कहा। जिस पर दादी ने खुशी को अपने गले से लगाकर कहा, खबरदार जो मेरी बच्ची को किसी ने आगे कुछ भी कहा, देख कैसे मेरी बच्ची का हंसता खेलता चेहरा कैसे मुरझा गया है। खुशी ने दादी को काफ़ी मजबूती से गले लगाया हुआ था, जिस पर फिर दादी ने खुशी का चेहरा अपने हाथों में लेकर उसे प्यार से पुचकारते हुए कहा, क्या हो गया है मेरी बच्ची को? वो दादी हमें कॉलेज की तरफ से राजस्थान लेकर जाया जा रहा है, खुशी ने थोड़ा गंभीर होकर कहा। क्या? खुशी की बात सुनकर दादी जी और माँ ने एक साथ कहा।
जिस पर खुशी बोली, हाँ दादी, हमें इस ट्रिप पर जाना ही होगा क्योंकि इस ट्रिप पर जाने के बाद सभी स्टूडेंट्स को एक असाइनमेंट सबमिट करना है जो बहुत ज़रूरी है। खुशी ने सारी बात एक ही सांस में बोल दी। खुशी की बातों को सुनकर खुशी की माँ ने खुशी की दादी जी की तरफ खुशी की बातों का जवाब उनसे जानने के लिए बड़ी आस से देखा। ठीक है, हम तुम्हारे दादाजी और पापा से बात करेंगे, दादी ने अपनी आवाज़ में कॉन्फिडेंस लेट हुए कहा। ओ, आप बहुत अच्छी हो दादी, यू आर द bestest दादी in this whole world, I love you so much, Khushi ने दादी को वाले से लगाकर चहकते हुए कहा। फिर सभी अपने अपने काम में लग गए। शाम के वक्त विजय शर्मा और संजय शर्मा अपने ऑफिस से घर लौट कर आ जाते हैं। फिर कुछ देर के बाद सभी डिनर के लिए डिनरिंग एरिया में आते हैं। खाना खाने के दौरान आशा शर्मा, खुशी की दादी जी, ने अपने पति और बेटे से खुशी की ट्रिप वाली बात कही। दादी के मानने पर दादाजी और खुशी के पापा उसे जाने की परमिशन दे देते हैं। Next day, women's college, Delhi university. तीनों दोस्त अपनी अपनी क्लास अटेंड करते हैं और परमिशन लेटर अपनी क्लास टीचर को सबमिट कर देते हैं। लंच टाइम में तीनों कैंटीन में आते हैं। खुशी काजल और शिवी से बोली, फ्रेंड्स तुम दोनों की पैकिंग हो गई क्या? दो दिन बाद निकालना है। इस पर शिवी ने कहा, हाँ ऑलमोस्ट हो गई है, शिवी ने जवाब दिया। काजल बोली, मैंने तो कल रात ही कर दी सारी पैकिंग में, ना काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस ट्रिप के लिए। फिर काजल ने खुशी से पूछा, अच्छा अब तू बता तेरी पैकिंग हो गई क्या? काजल ने खुशी से पूछा, जिसे सुन खुशी ने जवाब दिया, नहीं वो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या लेकर जाओ और क्या नहीं। खुशी ने कंफ्यूज होते हुए कहा। ये सुन उन दोनों ने अपना मथा पीट लिया और काजल ने कहा कि ओ हेलो खुशी मैडम, हम कोई जंग पे नहीं जा रहे हैं, जिसमें भी तुम कंफर्टेबल फील करो वो ही सब कपड़े पैक कर लो। काजल ने इरिटेट होते हुए कहा। फिर कुछ सोचकर काजल बोली, चल मैं तेरी हेल्प करा दूंगी, ठीक है। खुशी ने फिर नॉर्मल एक्सप्रेस के साथ कहा, हाँ ये ठीक रहेगा। लंच खत्म होने के बाद फिर तीनों कैंटीन से निकलकर अपनी अपनी क्लास में चली गई और क्लासेज अटेंड करने लगी। कॉलेज ओवर होने के बाद शिवी उन दोनों को बाय बोलकर अपने घर के लिए निकाल गई और खुशी और काजल दोनों सीधा खुशी के घर के लिए निकाल गए। रास्ते में ही काजल ने अपने घर पर मैसेज करके बता दिया कि वो खुशी के घर जा रही है। कोष्टक खुशी का घर। वो दोनों जब घर पर आए तो लिविंग रूम में दादी बैठकर चाय पी रही थी और खुशी की माँ उन्हें स्नैक्स दे रही थी। उन्होंने जब खुशी और काजल को एक साथ देख तो दादी जी ने कहा, बेटा काजल आओ आओ बैठो और हमारे साथ चाय पियो, जाओ प्रिया बेटा काजल के लिए कुछ चाय नाश्ता लेकर आओ। दादी ने प्रिया जी की तरफ देखकर कहा। ये सुन प्रिया भी सर हाँ में हिलाकर किचन में चाय लेने चली गई। खुशी और काजल लिविंग रूम में रखे सोफे पर बैठ गए। प्रिया जी थोड़ी देर में चाय नाश्ता लेकर लिविंग रूम में आती है। प्रिया जी, लो बेटा काजल, मैंने तुम्हारे लिए चाय के साथ पकोड़े बनाए हैं, जरा खा के बताना कैसे बने हैं, प्रिया जी ने प्यार से और तोड़ क्यूरियस होकर काजल से पूछा। ओह वाह आंटी, ये पकौड़े कितने युम्मी हैं। काजल ने पकौड़ों को खाते हुए पकौड़ों की तारीफ की। अच्छा वैसे तुम दोनों एक साथ कुछ इम्पोर्टेंट काम था क्या? प्रिया जी ने सवाल पूछते हुए कहा। हाँ आंटी, वो ये जो आपकी बेटी है ना, इसकी पैकिंग में हेल्प कराने के लिए आई हूँ, काजल ने खुशी की माँ के सवाल का जवाब देते हुए कहा। अच्छा ठीक है, तुम दोनों जाओ और अपना का काम करो, मुझसे अगर कोई काम हो तो बुला लेना, प्रिया जी ने उन दोनों से कहा। कुछ देर बाद खुशी का कमरा। चल आखिर दो घंटे बाद तेरी पैकिंग अच्छे से हो है गई, काजल टायर्ड एक्सप्रेशंस के साथ कहा। हाँ चलो काम तो हुआ, खुशी ने सेटिस्फाई एक्सप्रेशंस के साथ बोला। काजल खुशी की हेल्प करने के बाद अपने घर चली गई। खुशी डिनर करके अपने कमरे में जाकर सो जाती है। दो दिन बाद सुबह के सात बजे खुशी का घर। खुशी बेटा जल्दी कर, लेट हो जाएगा, प्रिया जी ने चिंता जताते हुए कहा। हाँ हाँ माँ ने बिल्कुल तैयार हूँ, खुशी ने अपने कमरे से बाहर लिविंग रूम में आते हुए कहा। अच्छा ठीक है, बैठ पहले नाश्ता कर, प्रिया जी खुशी के कंधों से पकड़कर उसे डाइनिंग टेबल पर बिठाते हुए कहा। खुशी जल्दी से नाश्ता कर घर से कॉलेज के लिए निकाल जाती है। थोड़ी देर बाद वुमेन्स कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी। सभी स्टूडेंट्स कॉलेज के एंट्रेंस पर खड़े बस का वेट कर रहे थे। थोड़ी देर में वहां पर तीन बस आकर रुकती है। सभी स्टूडेंट्स एक एक कर बस में चढ़ जाते हैं। बस भी स्टार्ट हो जाती है। आगे की कहानी जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING च फाइव ए पाँच गुलाबी शहर जयपुर। अब तक आपने पढ़ा आपने पढ़ा कि खुशी को ट्रिप पर जाने के लिए परमिशन मिल जाती है और फिर काजल खुशी की पैकिंग में उसकी मदद करती है। फिर जर्नी वाले दिन सभी स्टूडेंट्स बस में बैठकर ट्रिप के लिए निकाल जाते हैं। अब आगे बस में सवार होकर सभी स्टूडेंट्स राजस्थान के लिए निकाल गए। बस में खुशी विंडो सीट पर बैठकर ख किसी सोच में गुम खिड़की से पीछे छूट रहे नजरों को देख रही थी। तभी उसकी साइड वाली सीट पर बैठी हुई काजल ने उसे अपनी कोहनी मारी। इस हरकत से खुशी अपने ख्यालों से बाहर आती है और काजल की तरफ सवालिया नजरों से देखकर उससे पूछती है, क्या हुआ काजल, कुछ कहना था क्या तुम्हें? उद्धरण चिन्ह तीन। इस पर काजल बोली, यार खुशी, हम अभी तो दिल्ली से बाहर भी नहीं गए हैं और तेरा चेहरा देखकर लग रहा है कि तू अभी से अपनी फैमिली को मिस कर रही है, काजल ने खुशी का चेहरे देखते हुए कहा। नहीं काजू काजल, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ वो मैं पहली बार घर से वो भी इतनी दूर जा रही हूँ तो थोड़ी घबराहट हो रही है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, खुशी ने अपने एक्सप्रेशंस नॉर्मल करते हुए कहा। शिवी बोली, यार तू चिंता मत कर, हम दोनों तेरा पूरा पूरा ध्यान रखेंगे और हम सब मिलकर बहुत एंजॉय करेंगे। अब अपनी ट्रिप पर ध्यान दो और भूल जाओ दिल्ली को। शिवी ने खुशी को ये सब कहा तो खुशी ने उससे पूछा, क्या मतलब है तुम्हारा कि भूल जाओ दिल्ली को इस बात से? खुशी ने हैरानी वाले भाव से पूछा। अरे मेरा मतलब है कि बोल जाओ दिल्ली को सिर्फ एक हफ्ते के लिए से था, शिवी ने अपनी सफाई देते हुए कहा। उसकी बात सुनकर खुशी के एक्सप्रेशंस थोड़े नॉर्मल हुए।
ऐसे ही बातें करते हुए चार घंटे बीत गए। बस ड्राइवर ने बस को एक ढाबे के पास रोका। तीनों बसें एक एक कर ढाबे के पास आकर रुकी। फिर सभी स्टूडेंट्स एक एक कर बस में से नीचे उतरकर ढाबे की ओर बढ़ते गए। यार खुशी, पिछले चार घंटे से एक ही जगह पर बैठे बैठे मेरी तो पूरी कमर ही अकड़ गई, शिवी ने अपनी कमर पर हाथ रखकर और टायर्ड एक्सप्रेशंस के साथ कहा। इस पर काजल बोली, मेरी तो बस में बैठे बैठे कब आंख लग गई मुझे तो पता ही नहीं चला, काजल ने अपनी आंखें मसलते हुए कहा। खुशी ने कहा, मुझे तो बाहर के नजरे देखकर काफी मजा आया, पता ही नहीं चला कि कब ये चार घंटे बीत गए। ये कहते वक्त खुशी के चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान आ गई। चलो अब कुछ खाते हैं, खुशी ये बोल आगे बढ़ गई और उसने उन दोनों को हाथ के इशारे से आने को कहा। ढाबा काफी सुंदर था। बाहर काफी सारी चारपाई बिछाई हुई थी। चारपाई के बीच में एक लकड़ी का फट्टा रखा गया था जिस पर खाना रखा जा सके और चारपाई के दोनों साइड पर बैठकर आराम से खाना खाया जा सकता था। ढाबे में काफी सारी जगह होने की वजह से सारे स्टूडेंट्स आराम से खाना खाने लगे। तीस मिनट बाद सभी अपना अपना खाकर बस में चढ़ जाते हैं। बस फिर चल पड़ती है अपनी मंजिल की ओर। दो घंटे और चालीस मिनट बाद बस अपनी मंजिल तक पहुंच गई। पिंक सिटी जयपुर, राजस्थान की राजधानी। पिंक सिटी यानी गुलाबी शहर अपनी गरिमा और अपनी सांस्कृतिक विशेषता लिए ये खूबसूरत शहर इसको भव्यता प्रदान करने वाला राजनीतिक और सांस्कृतिक इतिहास इसकी इसकी विशेषताओं को दर्शाता है। जयपुर में आने के बाद पता चलता है कि आप किसी रजवाड़े में प्रवेश कर गए हैं। शाही साफा बंधे जयपुर के बना आदमी और लहंगा चुन्नी से सजी जयपुर की नारियां, गपशप करते जयपुर के वृद्ध लोग, राजस्थानी भाषा में कितनी प्यारी बोलियां, पधारो महारे देश जैसा स्वागत और बैठो सा जीमोसा जैसी बातें कितनी सुहावनी लगती हैं। कोष्टक सी के होटल जयपुर। तीनों बसें होटल सी के के सामने आकर रुकती है। सारे स्टूडेंट्स और टीचर्स सभी एक एक कर बस से नीचे उतर आए और होटल के अंदर चले गए। टीचर्स ने रिसेप्शन से रूम कीज ली और सभी को कहा कि आप सभी रूम्स शेयर करे गए, एक रूम में कम से कम दो बच्चे ठहरेंगे। सभी स्टूडेंट्स अपनी अपनी रूम कीज लेकर वह वहां से चले गए। खुशी ने भी कीज ले ली, लेकिन काजल और शिवी के बीच बहस हो गई क्योंकि दोनों खुशी के साथ रूम शेयर करना चाहती थी। इनकी बहस की वजह से खुशी का मन अपने बाल नोचने का कर रहा था। फिर उसने टीचर से परमिशन ली कि वो तीनों एक ही रूम शेयर करेंगे। परमिशन मिलने के बाद तीनों एक साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में जाकर तीनों पहले फ्रेश हुई, फिर उन्होंने आराम किया। रात के करीब आठ बजे सभी स्टूडेंट्स को होटल के डाइनिंग एरिया में खाना खाने के लिए बुलवाया गया।
सभी स्टूडेंट्स वहां पहुंचकर अपना अपना खाना खाने लगे। दिन के बाद टीचर्स ने सभी स्टूडेंट्स से कहा, स्टूडेंट्स कल आप सभी सुबह के आठ बजे तक तैयार होकर हमें होटल के रिसेप्शन पर मिलना। इस पर सभी स्टूडेंट्स ने एक साथ ओके सर बोला। फिर सभी स्टूडेंट्स अपने अपने कमरों में जाकर सो गए। नेक्स्ट मॉर्निंग, खुशी का कमरा, शिवी और काजल होटल रूम में बाथरूम के बाहर खड़े होकर, खुशी जल्दी कर, ऑलरेडी हम लेट हो गए हैं, उन दोनों ने खुशी को बाथरूम से निकलने के लिए कहा। इस पर खुशी ने बाथरूम के अंदर से ही जवाब देते हुए कहा, तुम दोनों तो रेडी हो तो तुम दोनों नीचे चले जाओ, मैं पाँच मिनट में रेडी होकर आती हूँ। ओके ठीक है, हम जा रहे हैं, तू प्लीज़ जल्दी आ जाना, ठीक है, काजल ने खुशी से कहा और फिर शिवी के साथ चली गई। नीचे रिसेप्शन पर सभी स्टूडेंट पहुंच गए थे। कुछ देर में खुशी भी वहां पहुंच जाती है। उसे देख सभी होटल स्टाफ और गेस्ट बस उसे ही देखते रह जाते हैं। खुशी ने आज white suit with white Patiala salwar और उस पर जयपुरी ओढ़नी दुपट्टा पहना हुआ था। साथ ही उसने कानों में बड़े बड़े झुमके, हाथों में सिल्वर कॉलर के बैंगल्स चूड़ियां पहनी हुई थी और परों में कॉलर फूल मोजड़ी जुती पहन रखी थी। आज उसने अपने बालों को खुला छोड़ दिया था। खुशी ने आंखों में काजल और होठ पर हल्की पिंक लिपस्टिक लगाई हुई थी। आज बला की सुंदर लग रही थी। खुशी आकर अपने दोस्तों के साथ खड़ी हो गई। कुछ ही देर में सभी बस में सवार होकर जयपुर के शहर के लिए निकाल गए। इस बार शिवी खुशी के साइड में बैठी हुई उससे बातें कर रही थी कि हिस्ट्री टीचर बोले, अच्छा बच्चों ये बताओ कि जयपुर नगर की स्थापना किस राजा ने की थी? उद्धरण चिन्ह। सर ने सभी से सवाल किया था। खुशी ने अपना हाथ ऊपर करके जवाब दिया, सर जयपुर की स्थापना सन 1727 में कुशवाहा राजपूत के राजा सवाई जय सिंह द्वितीय ने की थी और इसीलिए इसका नाम जयपुर पड़ा और जयपुर का अर्थ है जीत का शहर। खुशी ने ये सब काफी कॉन्फिडेंस के साथ कहा। वेरी गुड खुशी, बिल्कुल सही जवाब, सर ने खुशी को शाबाशी देते हुए कहा। वैसे सर एक बात बताओ, अगर राजा जय सिंह के नाम पर नगर का नाम जयपुर रखा गया है तो जयपुर को पिंक सिटी क्यों कहा जाता है? एक स्टूडेंट ने सर से पूछा। जिस समय जयपुर नगर बसाया जा रहा था उस समय मुगल वास्तुशिल्प शैली में भवनों का निर्माण लाल बलुआ पत्थरों से किया जाता था, लेकिन राजा जय सिंह ने पूरे जयपुर नगर को गुलाबी रंग से पुतवा दिया, पेंट करवाया था, जिसकी वजह से पूरा नगर गुलाबी गुलाबी हो गया, यानी पिंक सिटी। ऐसे ही सवाल जवाब करते हुए सभी अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच गए। आगे जानने के लिए पढ़ते रहे love of devil king only on pocket novel पर। और bye, see you soon. Please like, share and comments please, and please novel को रिव्यू जरूर देना प्लीज प्लीज। एंड आज का चैप्टर आप सभी को कैसा लगा प्लीज जरूर बताना।